हलो नमस्कार दोस्तों 9 जुलाई 2018 की दे हिंदू एडिटोरिल डिस्कसन में आपका स्वागत है यहां पर हम दे हिंदू के इंपोंट डिटोर से हो डिस्कस करने जा रहे हैं तो एक बार हम नजर माल ले थे कि कौन कौश डिटोरिल हैं यहां पर डिस्कस करेंगे सबसे पहले हमने ओलेडी चार-पाच आर्टिकल यहां पर डिस्कस हैं वो कर लिया है कि सुप्रिम कोट के वर्डिक्ट क्या है और जो बीशुष थे यहां पर जो आर्टिकल है सेगें बड़ आर्टिकल यह आर्टिकल आया है कि जो अर्बनाइजेसन हो रहा है सिटी में इसके दोरान हुआills रहे हैं क्लेकहें पर ज्युक्त क्या नुक्सान है क्या क्या कि रूसे करें यहाँ पर आइगे यहां नए कि चाइना उर युए सकी चाइना च्रेड वार रो हो तो इसका एकड़š नहीं उनकों डिस्क्स कर í dopamine यह च्थ इन आर्डघ क्सनी यहां तो जys wise स्गत यहां पर जो आर्टिकल आया है बेंडली European Union के अंदर जो आपको बता है भी एकजिट हो रहा है भी रिसेंटली और इसके साथ युएसे की जो एकुनोमिय है उसका और इंडिया के ओपर क्या एफेक्ट पड़ रहा है तो इसको हम इंडिया के अंगल से आप डिसक्स करने वाल रहा है तो उसके बारे में आपनी साथ को डिसक्स करेंगे यह आर्टिकल कुछ काम का नहीं है चलते हैं हमारी डिसक्सिन की तरब सबसे पहले जो आइडिटोरिल है वह हम देखेंगे ट्रेड वोर के बारे में तो देखो ट्रेडवर की बात कुछ ऐसी आपको पता है कि टेक्स पे टेक्स लगता जा रहा दोनों साट से इससे नुकसान ही हो रहा है कि जो फंडा था ना कि बाइस सब भी कंटीज है वो ग्लोबल लाइसें के तुरू अपस में ट्रेड करें और मतलब एक दूसर की एकोनों में और ट्रेड के लिए उपन रही वो आप यहां पर ऐस हो सकता है उनको short term benefit मिल जाए पर long term देखा थे तो USA की एकोनोमी को लुक्सान होगा इस साथ USA की इमोज है इमेज जैसोरी उसको भी काफी बड़ा दबा यहां पर लगने वाला है देखो आपको एक्टिता हूँ कि USA की जो एकोनोमी है वो एक्सपोर्ट ही करती है USA के काफ सा गूगल हुआ फेस्बुक हुआ यूटूब जैसी सारी जो companies है एक्चुली USA की है Microsoft वगरा तो यहां से एक चीज़ सामने आ रही है कि यार इतनी बड़ी कंपनी है तो वह इसलिए काफी जदा वहां पर revenue मिल रहा है उनको तो इसलिए export जैसे ओर रेंडर कनते है तो वहां प बूगतना पड़ेगा और सबसे बड़ी बात यहां पर बताई जा रही है वो बताईए जा रही है कि देखो भाईया जो globalization है उसका effect बहुत बड़ा negative effect यहां पर देखने को मिल रहा है 1990 का दसक था उस दसक में तो आपको पता है कि USA जैसी है और European Union जैसी तो economy थी वह सब यह क वो अपने फायदों के लिए तो उस टाइम पर पोलिसी लेकर आगे थे और आज की टाइम पर पोलिसी उनके लिए relevant नहीं है तो वो अपनी मनवर्जी यहां पर करते वे दिख रहे है इसके बाद में रैटर बता रहे है कि USA ने तो किसी को भी नहीं छोड़ा USA यहां पर किस इसको रैटर एक तरह से कह रहा है कि देखो बहुँ गोल्ड वार था रहा जो कि रसिया की टामी में रसिया के लिए स्टार्ट हो था मैं ली 1960-50 के दर्सक के दूरान वहीं सीन आज वहां पर वापस स्टार्ट हो गया तो एक तरीके से हम खहा सकते है कि भाई जो अभी ट्र कर दिया USA वहां से अलग हो गया तो मतलब क्या हुआ बाकी जो कंटीज थी उन्होंने उन्होंने क्या वोला कि भाई हम USA नहीं रहा तो भी हम TPP को आगे continue वह रखेंगे तो इसका मतलब तो यह वहाना कि USA को वहां से isolate कर दिया गया कि USA नहीं है तो भी कोई बात नहीं वह तो नेक्स जो आर्टिकल है वो आया है पेड़ पोद के कटाई हो रही है लगातार उसको लेके बताया जा रहा है कि development है उसमें क्या-क्या नुकसान यहां पर होने पार है तो अब भी recently यहां पर दो cases लिया गया है पहला cases लिया गया दिल्ली का दूसरा लिया गया यहां पर Mumbai का दिल्ली के अंदर आपको पता है काफी सारे development के नापे पेड़ पोद काटने के लिए भी उनुमती थी तो उसको बाद में आपके काफी स्टेव अगरा आ गया वही बात यहां पर Mumbai की पताई जारी कि Mumbai में रेल कोरिडोर बिचाने के लिए लगबग 2000 पेड़ पोदो काटने दिल्ली और आपको पता है मुंबज जी सीटी में पॉल्यूशन कम नहीं है दिल्ली तो देखा थे तो टीप लेवल प्यार का है पॉल्यूशन के मामले में तो उकर ऐसे हालात में आपके 14-14,000 पेड़ देकाटे जाएंगे development के नापे उसका मतलब क्या हुआ कि लोगों को लोगों को हवा नहीं मिलेगी तो इसका साफ साफ इंपेक्ट क्या पड़ेगा बैर डेफ्स तो वैसे खितम हो रही है तो और इसका एफेक्ट यह पड़ेगा कि development तो हो रहा है ना हुआ पर लोग रही नहीं पाएंगे तो फिर क्या मतलब ऐसे development का देखो कहीं भी आपको कोई भी प्रोजेक्ट लगना है तो उस प्रोजेक्ट को लगने से पहले आपे Environment Impact Assessments का एक सर्वेय होता है उस सर्वेय के देखा जाता है कि इस वाले एरिया के अंतर जो भी लोग रह रह रहे है और यहां पर जो प्रोजेक्ट लग रहा है इस प्रोजेक्ट के लगने से कि लोगों को नुकसान जादा हो रहा है अगर Benefit भोग जादा होते है तो तो अस प्रोजेक्ट को लगा जाता है अगर वहां प्रोजेक्ट नहीं लगता है बड़ार्ख करती है और आपको बता है कि गोष्ड्मेंट ही सर्वेव पगर कर त iz PACra कर ले ती है वही किस देखने वो मिला दिल्ली में तो राइटरी अब बता रहे हैं कि दोको forest के जगर development करना बिल्कुल सही है हम और भी तो दूसरी विकल प्ले सकते हैं ना forest को एक जगर से दूसरी से करना काफी मुश्किल और नामुकिन हो जाता है वहां का ecosystem अलग होता है वहां का ecosystem अलग होता है वहां का environment अलग होता है तो उसके coding ही पेड़पोदे होता है अब ऐसा थोड़ी कि दिल्ली में आप पेड़पोदे काटके आप जमौन किसमे में लगा अच्छी बात है प्याप जमौन किसमे में लगा और नहीं है पर ऐसा थोड़ी के आप दिल्ली के वेडपोदे सारे काड़ दो जहां पर जोड़ी कि आप एक जड़ी से पेड़पोदे को सिफ्ट कर दोगे वह तो पुछी पोसिबल नहीं है फिर दूसरी बात रिए कि वह दिली बढ़ता जा रहा है दिली दिली और मुंबई में तो एक दिन समय ऐसा जाएगा कि वहां पर जीना ही दूरूबर रहे और रहना दूरूबर दोनों ही हो जाएगे इसके आप में राइटरी यह बता रहे हैं कि देखो जो कि यहां पर पेड़पोदे काटे जारे तो उसका मतलब क्या होगा? कार्बन डियोकसाइड का लेवल बढ़ जाएगा तो इससे ग्रीन हाउस गेस इफेक्ट बढ़ जाएगा तो आपको पता है पहले सी जदा गर्मी है फिर और जदा गर्मी हो जाएगी बारी सही इन्रेगुलर हो जाएगी मुंबई में अभी पूद ही नहीं होगे तो इसलिए गोवर्मेंट को ऐसे स्टेप नहीं उठाने चाहिए फिर यहां पर बात की जारी है केमपा की कि जो फोरेस्ट के लिए इसका महन प्रावदानिया था कि केमपा बिल का जो पैसा है वो 90 परसेंट जो पैसा है वो तो जाएगा स्टेट गो रूपे जमा पिड़े हैं उनका अभी तक कोई डंग से उटलाइजसन या यूज़ वो नहीं किया गया है और राटर कहरे हैं कि जो पैड़ को दे काटे जा रहे हैं उनके बदले में जो कंपेस्ट ने दिया जाता है गोवर्मेंट को या इस फंड के अंदर वह बहुत कम ह होता है उसकी जो देखा दे तो ओलोर एकोनोमिक और आप बोलोग एकोलोजिकल वेल्यू देखी जाए तो वह ज़्यादा होती है उस फोरिष्ट की बट फिर भी गोवर्मेंट को नामातर के पैसे दी जाते हैं और इससे बैर डिवस्टी के साथ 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 एकोलोजिकल लो बहुत अच्छी बात है कि डवलोगमेंट हो पर डवलोगमेंट ऐसा तो यह नहीं होना चाहिए न कि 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 आप घरदन काट गया किसी का घरा भरबात करें फिर आप डवलोगमेंट करो तो उससे क्या फैदा हो तो रैटर का वही एंगल यहां पे बार बार शुक्या ज अगरे इसके साथ ही इसके साथ ही बीच में पार्क और बुश्ट करना होगा ताकि इन्वर्मेंट समझे जो इसूज है उनको भी दूर से निप्टा जा सकते हैं फिर यहां पर आता है अगला में आर्टिकल वह आता है बीटेन का एक्जिक्ट जो आपको बताई बीडिए इसके सब्सक्राइब करने वाले हैं सबसे पहली बात है कि बीचिक्ट करने वाले कंट्री को भी अलग रहा है इन्वेसर्स को क्या हम इन्वेस्ट हो करेंगे पता नहीं कैसा क्या महल लगा तो काफी संदिक तही है इसलिए इन्वेस्टमेंट वहाँ पे कम हो रहा है फिर बात की जारी है फंडिंग की कि देको पहले बीटेन हैं वह उन्यूंट का पार था तो ओबिसली यूडियोपएन के तरफ उसे फंडिंग मिलती थी अब अगर वह उसे डवलोपमेंट में द European Union से तो उसे गेलिल्यू प्रोजेक्ट से भी आउट कर दिया जाएगा ओविसलिए क्यों वो तो European Union का प्रोजेक्ट है तो कहीं ने कहीं रिटेन को इन 3-4 फ्रेक्टर में काफ़ी बड़ा नुक्सान हो सकता है तो इसलिए उन्हें काफ़ी धान हो रखना चाहिए था पर यहां पर राइटर वो बता रहे हैं इंडिया की डाइमेंजन जी कि देखो भाई या यूएस की एकोनोमी वह भी आपको बता है थोड़ी डामाड हो रही है कि ट्रंप की टाइम से देखा जाए तो बिटेन की आप देख सकते हो तो मुलब दो जो मेजर एकोनोमी है उनमे तो इसी बात को लेकर रिटर के रहे हैं कि टुए एस और उуск Arya है उन दोलों को काफर दिख्णत हो रही है और इंडिया के समाधान कना यहां पर रैटर के रहे हैं कि ऐसा होना कोई बेनिफिज़ नहीं होने वाला है और उनको नुक्सानी होने ओला है तो यह साथ लिह आप्डिकला हुआ है disabled person के बारे में इस आटिकल के बारे में इस आटिकल में इस आटिकल में बताया गए कि देखो जो इंडिया में disabled लोग है इनको जो रिजुरेशन दिया गहा है according to rule वो रिजुरेशन और जो प्रोपर डंग से दिया जाता है disabled को, उतना rejection नहीं मिला है उनको, बहना कहा जा जा रहा है, तरक यह दिया जा रहा है कि भी है उतनी सीटे नहीं है, तो ऐसा थोड़ी की disabled लोगों के लिए सीटे के तो बहुए बागी लिए सीटे हैं, तो अगर लोगों की सीटे कम होने चाहिए, ओबी सी जनल इसा थोड़ी की disabled की आप सीटे कम कर रहे हो, फिर यहां पे इस वह हुआ है teachers का, कि teachers में भी disabled teachers हैं, उनको प्रोफर डंक से रहे जोशन यहां पर नहीं मिलना है, तो यह डोल आए मैंसन यहां पताए कि यह जो आला नेरू उनिवर्शिटी की case study form में, फिर देख़ा आपको government job के अंदर education दिया गया आपको तो disabled को 3% था पहले, अब 4% कर दिया गया, higher education में जो resolution है पहले था 3% और अब कर दिया गया 5%, पर writer कह रहे हैं, कि देखा ज़े अगर ground level पे, तो ऐसा implement नहीं किया गया, कि और card job में 4% और 5% है, बाकि अभी भी 3% ही चल रहे है, तो writer का यह कहन कर रहे हैं, कि भी या, इसका मतलब क्या हुआ, इसका साफ-साफ मतलब तो यह हुआ, कि government कही नहीं कि accountable officers है, वो एक तरी से अपना काम bank से नहीं कर रहे हैं, इसका सिधा-सदा एक मतलब यह भी है, कि government जो भी rule regulate है, उनको फ्रोपटरंस से implement नहीं कर पा रहे हैं, तो writer के दोर यह बताया जा रहा है, कि देखो, दिव्यांग लोगों के लिए, अगर ऐसा government करें तो वो उनको एक तरी से अपने आपको अलग-थलग मैसूज करेंगे, और पि वो कही नहीं कहीं सोसाइटी में कमिनलिजम को बढ़ावा दे सकते हैं, तो इसलिए government को जो accountability है, जो officers है, कि इसा क्यों नहीं हो रहा है, implement नहीं हो पार है, उसके फोकस करना चीए, इसके साथ ही, जो भी act हो गरा है, उनको implement करने के लिए policy हो गरा हो, और stick करना चीए, ताकि जो भी इसके लिए countable पर सुनो, उसको उच्छी दंद दिया जासके, अगर वो दंद से काम हो गरा, नहीं कर तारिक की और आजगी पीडियाफों दोनों पीडियाफों आपको हाँ मिल जाएंगे,